हेलो दोस्तों नमस्कार मैं जूली सा आज मैं चनी की दाल की दाल पूरी बनाने जा रही हूं ये मैं एक कटोड़ा चनी की दाल ली हूं जो अभी मैं कूकर में डाल के इसे तीन या चार सीटी में पकाऊंगी और इसमें एक गलास पानी डालें आप मैं इसे गैस पे चड़ा के फुल्लों में पका लेती हूं जब तक ये तीन चार सीटी लगेगी कूकर में दो गलास में पानी डाला है क्योंकि चनी फिर वो जब पकती है तो फैलती है तो इसलिए आप दो गलास पानी डालो एक कटोड़े चनी की दाल में तो ज्यादा अच् तो इसलिए दो गलास बड़ी गलास से पानी डाली है और जब तक ये चनी की दाल पकड़ी है तब तक मैं आटा गुंद लेती हूं कि यह देखिए मैं दो कटोड़े आटा ले हूं दो कटोड़े अब शुरू करते हैं कि अ मीडियम गीला ज्यादा डीला भी नहीं होना चीए ज्यादा टाइट भी नहीं होनी चाहिए मेडियम में रहनी चाहिए रोटी के लिए जश्तर आप आटा सिंपल तरह करते हैं उसी तरह से हम यह आटा भी गुंद लेंगे और जब तक में दाल पकड़े है तब तक में आटा गुंद के रख देती हूं इसमें थोरी नमक डाल सकते हैं तो अच्छा रहता है और डाल पूरी नमकीन वाला वना रही हूं मैं यह देखे दोस्कों इस तरह से आटा गुंद लेंगे पूरे अच्छे तरह से रोटी जिस आटा गुंद ली हूं जोटी की जैसे अब मैं दाल पक गया है उसको मैं आप छान लेती हूं यह देखे दोस्कों मैंने इसके पानी निकाल ली हूं और इस तरह से यह दाल पक गई है इसको अब मैं कराही में प्राइब करूंगी अब मैं यह एक छोटी चमच हल्दी लूँगी और यह गरम मसाला लूँगी एक छोटी चमच और यह एक छोटी चमच लाल मिर्ची पाउडर लूँगी और अगर आप ज्यादा तिखा खाते हैं तो ज्यादा लाल मिर्ची पोडर और गरम मसाला ज्यादा ले सकते हैं और यह सारे सामागरी मैं तेल में फ्राय करूँगी और एक चमच जीरा डालूँगी पहले तेल में और फिर यह सारे मसाले डालूँगी फिर इसको तेल में पका लूँगी यह देखिए मैं एक चमच तेल डाली हूँ और इसमें मैं पाच फोड़नी डाल रहे हूँ आप खाली जीरा में भी बना सकते हैं और यह जब पक जाए पाच फोड़नी तब इसमें मैं सारे मसाले डाल के पका लूँगी मैं इसमें एक चमच तेल डाले हूँ इसको पका करके और यह सारे समगरियां मैं इसमें पका लूँगी इस तरह से तेल में पका के पूरी में प accord व्यूँगी पूरी बना में तो इसमें हम डाल डाल देंगे तब कर ने पूदे कुछष्क असका अल глаза की पका लेंगे तल को पूरी आख सी तरह से इसको मैस करते हैं पूरे ताकि जब हम पूरी बनाओं तो दाल बाहर ना आए तो इस तरह से पूरी तरह से इसको मैस करके पका लेंगे जाए को इसमें स्वादा अनुसार आप नमक डाल के पूरे अच्छे से पका लिजी ये देखिए मैं साड़े छोटे छोटे लोई बना हुहाँ हु और अब मैं इसमसे अंदर में थोड़ा सा आटा ले लिए इसको कि इसको ज्यादा बसी इसको बना लेंगे इस तरह से ओर यसके अंदर ऑ ये दाल भरके ईस तरह से बनकर दाएंगे आइसी पूरी तरह से बनकर के और ईसको मैं बेलना चेकला पर इस तरह से बेल लोगे आप चाहे तो तेल में फ्राय करके भी खा सकते हैं इस तरह से बेल लोगे सारी कुरिया इसी तरह से बेल के मैं तवा पे सेख लोगे इसे पतले बेल लीजे तवा पे बनाना है तो पतले बेल लीजे और अगर तेल में फ्राइब करना है तो आप कम पतला वेले इस तरह से अब मैं इसे कवा गरम हो गया है इस तरह से इस पर पकाल हो गया है यह देखिए और इसको इस तरह से पलट देंगे यह देखे और कम तेल में पक जाती है यह देखे इस तरह से आप गही में खाना चाहते हैं तो गही डाल के पकाईए तेल में खाना चाहते हैं तो तेल डाल के पकाईए और इसी तरह से साड़ी पुडियां पका लेंगे हम इसी तरह से कि यह देखे दोस्तों जैसा कि मैं बोली थी जो ऐसे दाल पकाना है तो इसको पहले आप ठंडे करके फिर वो उसमें भड़ना है अगर गरम गरम आप भड़ेंगे तो वो फड़ जाती है और यह देखिए दोस्तों अभी पूरियां बनके तयार हो गई है चार पांश आदमी के लिए इतने साड़े पूरियां बनके तयार हो गई है और अगर आप जादा आदमी के लिए बनाना चाहते हैं तो जादा बना स करें सब्सक्राइब करें और आप तेल में भुराय करना चाहते हैं तो तेल में भुराय कर सकते हैं उसके लिए आप छोटी पूर्य हम बनाें और दाल बाहर नहीं आनी चाहिए मैं रोटी के तरह पकाई हूं कम तेल में और आपको तेल में फड़ाय वाली अच्छी लगती है तो आप तेल में फड़ाय करके छोटे इस तरह से बनाना है और तेल में डिप करके फड़ाय करना है और ये आपको पूरी अच्छी लगी तो अगर आप सबस्क्राइब नहीं क तो लाइक कर लिजे और कमेंट करें वीडियो अच्छी लगी तो थैंक यू फ्रेंड्स